अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? ठीक हैं? अल्लाह पाक खुश रखे, ज़िंदगी से दे आपको कामयाब करे परवरदिगार आलम। हाँ बेटा, आज हम यूनिट वन के MCQs करेंगे, ठीक है? और सिर्फ उनको हम यूँ टिक नहीं करेंगे, हम बाकायदा सॉल्व करेंगे, आपको सॉल्व करना बताएंगे आपने, क्योंकि सीखना है आगे जाके कामयाबी के लिए आपको इनको सीखना है, सिर्फ ऐसे कोई रट्टे नहीं मारने हैं, ठीक है बेटा? ये देखें हमारे पास ये जो MCQs दिए हैं, हम इसे और थोड़ा मैग्नीफाइंग कर देते हैं ताकि आपको समझ आए। ये फर्स्ट हमारे पास क्या दिया बेटा, इसमें उन्होंने कहा इन फिगर, आपने फिगर देखनी है। फिगर में उन्होंने कहा shows the part of the vernier scale, what is the reading of the vernier scale. इसमें बेटा आप ये याद रखें कि वर्नियर कैलिपर जो होता है उसमें दो स्केल होते हैं, एक मूवेबल होता है, एक इमूवेबल होता है। जो मूवेबल होगा वो वर्नियर स्केल होगा, ठीक है, और इमूवेबल जो होगा वो मेन स्केल होगा। तो हमें देखना है कि दोनों लाइनें आपस में जहाँ मैच कर रही हों वही हमारी रीडिंग होगी। तो इसमें आप याद रख लें आपका क्या आंसर होगा सिक्स पॉइंट डबल फाइव। इस पर हम जब वर्नियर कैलिपर वीडियो अपलोड करेंगे पूरी तो आपको बात समझ आएगी, ऐसे आपको समझ नहीं आएगा, ठीक है बेटा। अभी हमें क्या करना है, हमें नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन करना है। सेकंड क्वेश्चन भी आपने समझ के करना है, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन में देखें आपको क्या बताया है, टेन आइडेंटिकल स्टील बॉल्स, ठीक है, टेन बॉल्स है, each of the mass twenty seven gram. जो ग्राम में होगा बेटा वो मास होता है, ठीक है। इसके बाद आपको दो वॉल्यूम दिए हैं, एक ट्वेंटी का और एक फिफ्टी का। हम पहले इसका डेटा निकालते हैं और डेटा निकाल के हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमें आंसर पता चलेगा। ऐसे क्योंकि ऐसे आंसर वैसे आपने नहीं बताना है कि टिक कर लिया और आंसर बता दिया। तो हम पहले इसका डेटा निकाल लेते हैं। <clears throat> ग्राम में क्या दिया, मास दिया, तो एम क्या हो गया, मास हो गया हमारे पास, और कितना है ट्वेंटी सेवन, ये ग्राम दिया है हमें, ठीक है। ये हमने लिखा ट्वेंटी सेवन ग्राम, ये हमने मास लिख दिया है। इसके बाद आपको क्या कहा है इन्होंने, वॉल्यूम जो दिया है वो टू वॉल्यूम दे रखे हैं, एक फिफ्टी दिया है और एक थर्टी दिया है। तो यकीनन क्या है, वी वन कितना है आपके पास, थर्टी सेंटीमीटर क्यूब है, और वी टू कितना है आपके पास, वो फिफ्टी सेंटीमीटर क्यूब है। अब आपने जो एक वॉल्यूम निकालना है तो आप ये बात जानते हैं, V two minus V one कर लें ना, फिफ्टी माइनस थर्टी कर दें तो इज़ इक्वल क्या हो जाएगा आपके पास, ये इज़ इक्वल आ जाएगा आपके पास है twenty centimetre cube, twenty centimetre cube ये आपका वॉल्यूम हो गया, ठीक है। अब उन्होंने हमसे पूछा क्या है, हमें देखना है उन्होंने क्या पूछा है। आप ये देखिए उन्होंने हमसे कहा है कि आपने फाइंड हमें क्या करना है, हमें फाइंड करना है डेंसिटी, डेंसिटी मालूम करनी है। तो डेंसिटी मालूम करने के लिए हम क्या करेंगे, ये इसमें मिट गया है, ठीक है। डेंसिटी मालूम करने के लिए हमें क्या करना है, हमें डेंसिटी का फार्मूला लगाना है। हम यहाँ डी बता देते हैं कि ये हमें मालूम करनी है, और डेंसिटी का फार्मूला किसके बराबर होता है ये आप याद रखेंगे, ये हमें जहन में होना चाहिए तो हम काम कर पाएंगे। Density is equal to mass over volume, ठीक है, ये होता है। हमारे पास दोनों बार चीज़ें गिवन है, मास भी हमारे पास गिवन है, वॉल्यूम भी गिवन है, तो अब हम फार्मूला अप्लाई कर देते हैं। क्या फार्मूला हो जाएगा इसमें, फार्मूला हो जाएगा density Is equal mass over volume. Value put कर दें। मास आपके पास कितना है, ट्वेंटी सेवन है, आपने ट्वेंटी सेवन पुट कर दिया। वॉल्यूम कितना है, ट्वेंटी है, ट्वेंटी पुट कर दिया। और जब आप इन दोनों को कैंसिल आउट करेंगे तो आपके पास आंसर क्या आ जाएगा, आपके पास आंसर आएगा ज़ीरो पॉइंट नाइन ज़ीरो। ठीक है, क्या आया ज़ीरो पॉइंट नाइन ज़ीरो। मास का यूनिट क्या दिया हुआ है आपको, यहाँ पर ग्राम दे रखा है, जो यूनिट है वो यूज़ करेंगे। ऊपर वाले में ऊपर का यूनिट लिख दें ग्राम, और पर नीचे क्या है सेंटीमीटर क्यूब है, तो आप सेंटीमीटर क्यूब डाल देंगे। ठीक है, ये इसका यूनिट हो गया। अब हम देखेंगे कि ऑप्शन में कौन सा ऑप्शन दिया हुआ है जो कि बिल्कुल यही है जो हमने मालूमात की है, तो हम वो ऑप्शन लिख देंगे। तो माइनस ज़ीरो पॉइंट नाइन, ठीक है, ये देखें ये हमारा ये ऑप्शन है जो हमारा आंसर आया है, ये वाला हमारा ऑप्शन है, ये ये हमारा आंसर है। ठीक है जी, इसके बाद क्या हमें दे रखा है, ये देखिए नेक्स्ट हमें दिया क्वेश्चन, इसमें नेक्स्ट में थर्ड में थर्ड में देखिए आपको क्या दिया इन्होंने, इन्होंने कहा an object mass hundred K G, hundred grams, kilogram नहीं ग्राम्स है, वैसे होता है किलोग्राम में, लेकिन उन्होंने ग्राम में दिया है, तो यहाँ भी ग्राम में था, यूनिट में जो दिया आपने वही यूज़ करना है। कि ऑब्जेक्ट है जिसका हंड्रेड ग्राम्स मास है, इमर्ज इन द वाटर, पानी में उसे डबोया गया। व्हाट इज़ द डेंसिटी, यहाँ भी आपने डेंसिटी मालूम करनी है। Material which object is made, density अब हमें मास ओवर वॉल्यूम हमने अभी अभी किया है, मास ओवर वॉल्यूम चाहिए, तो इसका मतलब है हमें वॉल्यूम भी पता होना चाहिए और मास भी पता होना चाहिए। अब यहाँ पर हमें देखें हमें क्या क्या दिया है, हम देख लेते हैं क्या दिया, फोर्टी ग्राम, ये तो हमें मास दे रखा है, ठीक है। और वॉल्यूम कहाँ है, हमें वॉल्यूम क्या दिया उन्होंने डेंसिटी मालूम करने के लिए, यहाँ पर वॉल्यूम दिया हुआ है आपको, वॉल्यूम आपको नज़र आ रहा है इसमें वॉल्यूम तो उन्होंने हमारे पास यहाँ पर आप देखें इसमें फिगर में देख लें वॉल्यूम कितना है, आपको यूँ नहीं पता चलेगा तो आप फिगर में देख लें वॉल्यूम कितना होगा तो आपको पता चल जाएगा वॉल्यूम। जी बेटा आपने देखा इसमें गौर से, अपनी बुक में देखें, शाबाश, आपको पता चलेगा। आप यहाँ देखिए थर्ड में आपको हंड्रेड ग्राम्स दे रखा है, ठीक है। ये क्या है, मास दिया, वॉल्यूम हमें देखना है, वॉल्यूम नहीं दिया ना, देखिए ये हमारे पास वो सिलेंडर है जिसमें कि अभी बॉल्स को डिप नहीं किया है, ठीक है, ऑब्जेक्ट को डिप नहीं किया, कोई भी ऑब्जेक्ट आप समझ लें यहाँ पर डिप नहीं किया, तो ये कितना है आपको नज़र आ रहा है, ये फिफ्टी है, और जहाँ डिप कर दिया वो नाइन्टी है। इन्होंने क्या फिगर नंबर वन पॉइंट टू सेवन में देखिए ये रही वन पॉइंट टू सेवन, हमें इसी के ज़रिए से निकालना है वॉल्यूम। और यहाँ देखिए क्या है, ये नाइन्टी है, अब नाइन्टी जो है उसमें से माइनस किया फिफ्टी तो फोर्टी आ गया, ठीक है, न्यू फोर्टी आ गया है। अब यहाँ फोर्टी जिस तरीके से आया, हम अब इसको करते हैं सॉल्व। आपको बस ये बात याद रखनी है कि आपको जैसा इसमें बताया गया आपने उस तरीके से अपना काम करना है, ठीक है।
अब यहाँ पर हमारे पास हंड्रेड ग्राम दिया, अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन में हम हंड्रेड ग्राम के हिसाब से करेंगे। तो हम मास लिख लेते हैं, क्या है मास हमारे पास, मास है इज इक्वल यहाँ हंड्रेड ग्राम, ठीक है, ग्राम में दिया, हमने ग्राम में यूज़ करना है। अगर किलोग्राम में होगा ना तो फिर वहाँ सेंटीमीटर में नहीं होगा, यूनिट छोटा होगा तो छोटा होगा, यानी एम के एस ए सिस्टम या सी जी एस ए सिस्टम, जो भी उन्होंने दिया हम वही यूज़ करेंगे जी। अब आपने देखा कि यहाँ पर हमारे पास हमें डेंसिटी मालूम करनी है तो हमें पहले फार्मूला मालूम होना चाहिए और फिर हमारे पास वो दोनों चीज़ें मौजूद हों, जैसा कि density is equal mass over volume, ये दोनों हमारे पास होने चाहिए। तो ये ग्राम में क्या मास है, ये हमारे पास मिल गया हमें। वॉल्यूम हमने वहाँ से देखा, सिलेंडर से हमने आपको बता दिया है। तो वॉल्यूम के लिए आप क्या करेंगे, वी बराबर कितना है, आपको दूसरे में कितना दिया हुआ है, नाइन्टी दिया हुआ है, माइनस कितना हो गया, फिफ्टी हो गया, तो इज इक्वल क्या आ गया आपके पास फोर्टी, यूनिट में दे रखा है, सेंटीमीटर क्यूब आपको दिया है। अब आपने क्या मालूम करना है, डी आपने मालूम करना है डेंसिटी। तो डेंसिटी आप जानते हैं कि डेंसिटी इज इक्वल क्या होता है, मास ओवर वॉल्यूम के होता है, ठीक है, mass over volume, mass over volume. Mass कितना है आपके पास हंड्रेड, आप हंड्रेड रख दें, और वॉल्यूम कितना है आपके पास फोर्टी है। जब आप इसे डिवाइड करेंगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा, ठीक है। आंसर आप उसमें निकाल के देख लें, कैलकुलेटर में आपको पता चल जाएगा। हम यहाँ करके अभी आपको बता रहे हैं, हंड्रेड है and divided by, divided by हमने करना है फोर्टी, ठीक है, हंड्रेड डिवाइडेड बाय फोर्टी, ये क्या आ गया टू पॉइंट फाइव। ये देखिए हमने यहाँ आपको सॉल्व करके दिखाया, हंड्रेड डिवाइडेड बाय फोर्टी कितना आ गया टू पॉइंट फाइव, ठीक है। अब हम यहाँ लिख देते हैं कि डेंसिटी इज इक्वल क्या है टू पॉइंट फाइव है, और टू पॉइंट फाइव में डेंसिटी का यूनिट हमने आपको बता दिया, यहाँ ग्राम आ जाएगा और यहाँ पर क्या आ जाएगा, वॉल्यूम का क्या दिया हुआ है सेंटीमीटर क्यूब आ जाएगा, ठीक है। ये हमारा यूनिट आ गया। अब हम देखें इसमें हमारी बुक में, हमारी बुक में क्या दिया, हम उसी को टिक कर लेंगे। लेकिन आप देखें आपने इसको रट के तो नहीं टिक किया ना, आपने इसको सॉल्व किया है और फिर उसके बाद आपने इसको टिक किया है जी। हमारे पास क्या आ गया है आंसर, आंसर है हमारे पास टू पॉइंट फाइव, ये रहा two point five gram पर सेंटीमीटर क्यूब। अब देखते हैं ये है two point five gram पर सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। ये देखिए ये वाला है, अब हमने इसको टिक किया जी। इससे नेक्स्ट हमें क्या दे रखा है, what is the, what is the reading of this micrometer in the figure. अब देखिए इस फिगर को आपने देखना है, इस फिगर को आप देखें। अब माइक्रोमीटर में भी आपको मालूम है कि ये क्या होता है, हमारे पास एक जो इमूवेबल है वो मेन स्केल है, और जो मूव कर रहा है ये राउंड यूँ घूमता है, ठीक है, यूँ घुमाने से पेज की तरह घुमाए तो ये घूमेगा, तो ये वर्नियर, ये क्या है हमारे पास, ये माइक्रोमीटर है, ठीक है। तो ये माइक्रोमीटर है और ये क्या मेन स्केल है। इसमें भी, इसमें भी आप देखें जहाँ पर दोनों इसकी लाइन और इसकी लाइन, ये लाइनें एक दूसरे के साथ कोइंसाइड करेंगी, एक दूसरे के साथ मिलेंगी, वही रीडिंग होगी। ये भी हम आपको अलग से समझाएंगे, तब आपको समझ आएगा। पूरा हम माइक्रोमीटर का टॉपिक करेंगे तो समझ आएगा, ठीक है जी। अभी आपके पास क्या है नेक्स्ट, आपको इन्होंने क्या दिया है, A chips wrapper is the 4.5 centimetre long and 10 centimetre wide, ठीक है। एक चीज़ जो लेंथ भी रखती हो विड्थ भी रखती हो तो क्या होगा, area up to the significant figure, तो हमें उसका एरिया मालूम करना है। अब एरिया मालूम करने के लिए आप क्या करेंगे, आपको मालूम है कि एरिया किसके बराबर किया होता है, लेंथ विड्थ और उसके स्क्वायरिंग हम करते हैं वो एरिया के बराबर होता है, ठीक है। अब आपने इसको भी बाकायदा तरीके से सॉल्व करना है, इसको भी आपने रटना नहीं है, तो इसलिए सॉल्व करने का तरीका हम आपको बता रहे हैं, उस तरीके से आपने करना है। जी बेटा अभी हम इसको सॉल्व करते हैं आपके सामने, ठीक है। कैलकुलेट आपको करके दिखा रहे हैं, यानी लेंथ और विड्थ या ब्रेड्थ आप कह सकते हैं, इन दोनों को आप रख के मल्टीप्लाई कर लें, तो मल्टीप्लाई करेंगे आपके पास आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ आपको क्या दिया इन्होंने, चिप्स रैपर की लॉन्ग लेंथ दे रखी है, तो एल कितना हो जाएगा, इज इक्वल 4.5 हो गया, 4.5, ठीक है, सेंटीमीटर हो गया। और एल के बाद इन्होंने क्या दे रखी है, उसकी विड्थ दे रखी है 5.9 centimetre, W is equal 5.9 centimetre दिया है। आप इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लेंगे तो आपको इसका एरिया आ जाएगा, ठीक है। एरिया क्या होगा, is equal length into width, इन्होंने विड्थ का तो हम विड्थ लिख लेते हैं, तो एरिया इज इक्वल क्या आ जाएगा, 4.5 है एंड इंटू 5.9 है, ठीक है। हम दोनों को यहाँ आपको मल्टीप्लाई करके दिखा रहे हैं क्या बनता है, आप देखिए आपके पास आ जाएगा 4.5 हमने लिखा एंड इंटू हमने किया किससे, 5.9 से 5.9, ठीक है। ये देखिए हमने लिखा, ठीक है, 5.9 ये कर लिया हमने। अब हम इसको इक्वल को प्रेस करते हैं, तो आप देखिए ये हमने इक्वल को प्रेस किया, क्या आया 26.55, क्या आ गया हमारे पास, एरिया आ गया 26.55, ठीक है, डबल फाइव आ गया। अब यहाँ पर ये भी सेंटीमीटर में है और ये भी सेंटीमीटर में, तो दोनों सेंटीमीटर को हम मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। एरिया का यूनिट वैसे भी स्क्वायर होता है, समझ आ गया बेटा। इसके बाद हम करते हैं नेक्स्ट, ये हमारे पूरे हुए फिफ्थ तक पूरा हुआ है। अब हम सिक्स करेंगे। सिक्स में देखें क्या है हमारे पास, छोटे छोटे से सवाल है लेकिन समझ समझ के करने हैं। ऐसा ही तो एंट्री टेस्ट में आता है, ऐसे थोड़ी ना आता है एंट्री टेस्ट में कि आपको सिर्फ आपने पढ़ा और उसको सॉल्व कर लिया। नो नो, ऐसे नहीं होगा बेटा, आपको समझ के उसको करना है जी। यहाँ देखें ये क्या है, a world wide system of the measurement in which the unit of base quantities were introduced is called. जो बेस क्वांटिटी को इंट्रोड्यूस करेंगे आपको मालूम है एस आई, ये रहा एस और आई, ठीक है। ये कौन सा एस आई सिस्टम होता है, यानी सिस्टम ऑफ इंटरनेशनल यूनिट। तो ये हमने यहाँ टिक कर दिया, ये तो ज़ाहिर है बहुत आसान है, सॉल्व करने वाला नहीं है। अब हम देखते हैं सेवेंथ। सेवेंथ देखें आपके पास क्या है, क्या दिया है, all accurately known digit and the first Doubtful digit in an expression is known as. देखिए फर्स्ट डाउटफुल जो डिजिट होगा जो हम लेंगे, यानी कि हमारे पास इसमें सिस्टम में पूरे में होगा, वो क्या कहलाएगा, सिग्निफिकेंट फिगर कहलाएगा, ये भी आपको मालूम है, ठीक है। सिग्निफिकेंट फिगर मीन्स इसका ऑप्शन क्या है, इसका ऑप्शन बी बनेगा। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर एट। आप देखिए क्वेश्चन नंबर एट क्या है आपके पास, ये रहा question number eight. If zero line of vernier caliper scale coincide with zero of the main scale, अगर दोनों स्केल्स की ज़ीरो ज़ीरो लाइनें आपस में मिल जाएंगी तो वो क्या कहलाएगा, उसकी रीडिंग ज़ीरो होगी। Zero error of the instrument is, देखिए ज़ीरो एरर का मतलब क्या होता है, हमने दोनों को अच्छे से मिलाया, बहुत कोशिश की, लेकिन फिर भी वो दोनों आपस में मिल ना पाए, ज़ीरो ज़ीरो से ना मिल पाए तो उसे एरर कहा जाता है। तो उन्होंने क्या कहा है कि zero error of the instrument is क्या है, सिस्टमिक एरर होता है, यानी उस डिवाइस में ही एरर होता है, कोई ख़राबी हमसे नहीं पैदा हुई बल्कि उस डिवाइस में ही ऐसा है कि दोनों को मिलाया जाएगा उनके माउथ को, तब भी वो आपस में मिल नहीं पाएंगे, ठीक है। यहाँ पर क्या है, length, mass, electric current, time, intensity of light and the amount of the substance are called the. अब आपको मालूम है जो आपने सेवन बेसिक क्वांटिटीज़ याद की हैं, उन बेसिक क्वांटिटी के ये नेम दे रखे हैं, तो क्या होगा, बेस क्वांटिटी होगा या बेसिक क्वांटिटीज़ होंगी ये, ठीक है बेटा, समझ आ रहा है ना जी। इसके बाद देखें यहाँ पर आपको एक टेबल दे रखा है, एक चार्ट दे रखा है, आपने इसको सॉल्व करना है, इसको आपने हल करके बताना है कि ये क्या-क्या चीज़ें हैं। तो हमने यहाँ पर इसको फिलअप कर दिया है, आप इसे देख लीजिएगा। कुकिंग, बारबेक्यू जो कुकिंग करते हैं वो क्या करते हैं, थर्मोडायनामिक होता है, यानी कौन सी ब्रांच से बिलोंग करता है, थर्मोडायनामिक होता है। Turning the blue on, blue को हम क्या करेंगे, bulb, turning of the bulb on क्या है, बल्ब जब चल रहा है मीन्स ऑन हो रहा है, ऑफ हो रहा है, तो क्या ये इलेक्ट्रिक है। इसके बाद है राइडिंग अ बाइस्किल, साइकिल का चलाना एक क्या है, मैकेनिक से ताल्लुक़ रखता है, मैकेनिज्म है इसमें। इसके बाद है looking for the giant galaxies, जब गैलेक्सीज को हम देखते हैं तो गैलेक्सीज किस में आती हैं, एस्ट्रोफिजिक्स में आती हैं। प्रोड्यूसिंग लाउड साउंड, अगर साउंड तेज़ है, आहिस्ता है, ये साउंड की कोई भी बात है तो आपको मालूम है वो किस में आएगी, साउंड के चैप्टर में आएगी। डिस्क्राइबिंग एन एटम क्या है, एटम क्या है, एट फिजिक्स में आ रहा है क्योंकि हम ये फिजिक्स पढ़ रहे हैं। केमिस्ट्री होगी तो केमिस्ट्री में भी आएगा। Obtaining energy from the earth, earth को क्या कहा जाता है, अर्थ को कहा जाता है जियो, लेकिन अब उसको कहा जाता है जी, ठीक है। तो जियो फिजिक्स है जिसमें अर्थ का ताल्लुक होगा वो जियो फिजिक्स है, ठीक है बेटा।
जी, इसमें क्या है, यहाँ पर फिजिकल क्वांटिटीज़ है, एसआई यूनिट है और टाइप है। फिजिकल क्वांटिटीज़ अगर एम्पियर है तो उसका क्या एसआई यूनिट भी एम्पियर होगा। और इसके बाद यहाँ पर क्या है, ये इसका बेसिक यूनिट। देखिए आप पहचान रखें, जो अकेला अकेला है वो बेसिक है और जो मल्टीप्लाइड है या डिवाइड है वो क्या है, वो ड्राइव्ड है। ये देखिए दो एम हो गए ना, मीटर मीटर मीटर, थ्री है, बल्कि इसमें थ्री लिखा है, वॉल्यूम है ना। इसके बाद यहाँ पर क्या टाइम सेकंड अकेला है तो बेसिक है, केल्विन अकेला है, अकेला है तो बेसिक है। तो फोर्स का ये न्यूटन जो बनता है तो ये ऐसे ही नहीं बनता है फोर्स का। फोर्स कहाँ से आई, फोर्स कैसे आती है, देखिए ये ड्राइव्ड है, फोर्स ऐसी होती है ना। आप ये देखिए फोर्स बराबर किसके होता है, हम जानते हैं कि एफ इज इक्वल क्या है, आपने फ़ौरन वैल्यू पुट करके देखना है। एफ इज इक्वल क्या है, एम ए है। तो जब F is equal M A है तो हम क्या करेंगे इसमें, ये ऐसे ही तो नहीं यूनिट बना, ये बना है मास का किलोग्राम है और इसका क्या है into metre per second square है। ये इन दोनों को जब किया तो न्यूटन बना है। तो दो, किसी दो के या तीन के मल्टीप्लिकेशन से या डिवीजन से जो बनेगा वो क्या कहलाएगा, वो हमारे पास ड्राइव्ड कहलाएगा। तो ये क्या है, ये ड्राइव्ड हो गया। आपको यहाँ यही बताना है कि ड्राइव्ड कौन से है। इसके बाद न्यूटन भी इससे बना। फिर ये क्या है, किलोग्राम पर मीटर क्यूब, ये भी आपको नज़र आ रहा है कि ये भी दो चीज़ें हैं तो ये भी ड्राइव्ड है, ये भी दो चीज़ें हैं तो ये भी ड्राइव्ड है। जो अकेला है वो क्या है, वो बेसिक है। ठीक है बेटा। इसके बाद नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट में आपको क्या दिया है, आपको क्या convert the following values, values को आपने कन्वर्ट करना है। हमने यहीं पर आपको कन्वर्ट करके बता दिया है, अदरवाइज हम आपको यहाँ बता देते हैं इसको कन्वर्ट करके, ताकि आपने कन्वर्जन के लिए आपको स्केल्स याद होंगे और आपने फिजिक्स में इन स्केल्स का यूज़ किया है। देखिए अब क्या आपको दे रखा है, उन्होंने कहा है टू थर्टी सेंटीमीटर है। ठीक है, ये हम कर लेते हैं, टू थर्टी सेंटीमीटर है, जल्दी से हो जाएगा। टू थर्टी सेंटीमीटर, सेंटीमीटर को आपने कन्वर्ट करना है। उन्होंने एंड में आपको यहाँ डॉट लगा के और यहाँ दे रखा है कि मीटर में कन्वर्ट करें, ये हमने मीटर लगा दिया। अब आपको ये पता होना चाहिए कि मीटर और सेंटीमीटर को जब आप देखें तो यूनिट में एक मीटर में कितना सेंटीमीटर होता है बेटा। सेंट मीन्स वैसे भी सेंटी मीन्स होता है हंड्रेड, ठीक है। तो आप ये बात याद रख लें, एक मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर होता है। तो हमने टू थर्टी लिखा और इसको डिवाइड हमने कर दिया हंड्रेड से। जब हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा, टू पॉइंट थ्री आ जाएगा और ये मीटर दिया हुआ है, मीटर आ गया, यानी टू पॉइंट थ्री मीटर बन गया। दूसरा आपको बी दे रखा है उन्होंने, टू फिफ्टी ग्राम्स है, ठीक है, टू फिफ्टी ग्राम्स है और ग्राम्स के साथ उन्होंने डैश डैश दे के और आखिर में कहा है कि वो क्या है, किलोग्राम है। अब आपको स्केल बनाना है किलोग्राम और ग्राम के दरमियान में। अब आप ये बात जानते हैं कि किलोग्राम ग्राम में क्या है, एक किलोग्राम में एक हज़ार ग्राम होता है, ठीक है। वन किलोग्राम में हम यहाँ लिख लेते हैं one K G is equal thousand थाउजेंड ग्राम्स होता है। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर भी आपने टू फिफ्टी को यूँ रख दिया है, ये क्या है हमारे पास ग्राम्स है, एंड डिवाइडेड बाय किससे कर देंगे, इसको थाउजेंड से कर देंगे तो इज़ इक्वल आ जाएगा आपके पास two point five, two point five kilogram आ गया। ठीक है बेटा। थर्ड आपको उन्होंने दे रखा है ज़ीरो पॉइंट एट मीटर, क्या दिया उन्होंने, ये ए है, ये बी है, ठीक है, और ये सी है, सी अभी दे रखा है आपको उन्होंने ज़ीरो पॉइंट फाइव सेकेंड टाइम दिया, ज़ीरो पॉइंट फाइव सेकेंड है, और उन्होंने कहा है कि इसको आपने इक्वल कन्वर्ट किस में करना है, जो इन्होंने दिया होगा उसी में करना है। उन्होंने क्या कहा है, इसको मिली सेकेंड में आपको करना है, मिली, ठीक है, मिली सेकेंड में, जिसको हम किससे ज़ाहिर करेंगे, एम एस से ज़ाहिर करेंगे, मिली सेकेंड। मिली सेकेंड में करने के लिए आप क्या करेंगे, ज़ीरो पॉइंट फाइव को जो दिया हुआ है, ज़ीरो पॉइंट फाइव को आप थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे तो आपके पास क्या बन जाएगा, फाइव हंड्रेड बन जाएगा, is equal five hundred M S, five hundred milli second बन गया। ठीक है, इसके बाद हमें क्या करना है, नेक्स्ट हम देखते हैं जो उन्होंने दे रखा है हमें, क्या दिया है इन्होंने, डी में दिया ज़ीरो पॉइंट एट मीटर, जी डी में इन्होंने हमें दिया ज़ीरो पॉइंट एट मीटर दिया है, तो आपको मीटर को कन्वर्ट करना है किसमें, इन्होंने कहा मिलीमीटर में कन्वर्ट करें, तो आपने क्या करना है, ज़ीरो पॉइंट एट को इंटू करें, मिलीमीटर में कन्वर्ट करना है, तो आप थाउजेंड कर दें तो ये आपके पास आ जाएगा eight hundred millimetre, eight hundred millimetre multiply आप कर लेंगे कैलकुलेटर में। ठीक है, ई आपको क्या दिया हुआ है, ई में आप देखें जो वैल्यू उन्होंने दी है पूछी, हम वही वैल्यू लिख लेते हैं। उन्होंने क्या कहा हमें, three fifty is equal three fifty, ठीक है, थ्री फिफ्टी किलोग्राम, किलोग्राम नहीं सॉरी मीटर, ये है एम एस, एम एस दिया यानी क्या है माइक्रो सेकंड दिया, उसको हमें सेकंड में कर लेना है। तो हमने यहाँ उन्होंने क्योंकि एस दिया है तो एस से हमें पता चलेगा, दोनों यूनिट को देखेंगे तो हमें पता चलेगा क्या पूछा उन्होंने। यहाँ आप थ्री फिफ्टी को डिवाइड कर दें थाउजेंड से, डिवाइडेड बाय थाउजेंड, तो आपके पास क्या आ जाएगा, ज़ीरो पॉइंट थ्री फाइव आ जाएगा, ज़ीरो पॉइंट थ्री फाइव ये आपके पास आ गया। ठीक है, सेकंड। फिर उन्होंने आपको एफ़ क्या दिया, ये एफ़ हो गया, एफ़ उन्होंने दिया आपको one point two kilogram, one point two kilogram इतना के जी दिया है, और एंड में आपको यूनिट लिखा हुआ नज़र आ रहा है, उन्होंने कहा है कि इसको ग्राम्स में चेंज करें, तो आपने क्या करना है, वन पॉइंट टू लिखा किलोग्राम जो इन्होंने दे रखा है किलोग्राम, किलोग्राम ना भी लिखें तो काम चल जाएगा किलोग्राम। इसको हम इंटू किससे करेंगे, थाउजेंड से करेंगे। ठीक है, किलोग्राम ना लिखें, यहाँ कर लेते हैं इंटू थाउजेंड। हमने थाउजेंड से इसे जब मल्टीप्लाई किया तो आपके पास आंसर आ गया बारह सौ। ठीक है, ये रहा one thousand and two hundred grams हो गया, ये आपका आंसर हो गया। ये भी आपने इसको यूनिट को याद रखना और यूनिट्स को याद कर करके आपने इसको सॉल्व कर लिया है। ठीक है बेटा।
जी बेटा, अभी हम करेंगे प्रीफिक्सेस वाले क्वेश्चन, ठीक है। प्रीफिक्स कौन सा होता है? शुरू में जो नाम यूज़ होगा वो प्रीफिक्स है, और जो उसके बाद का हिस्सा होता है वो होता है सफिक्स होता है। जैसा कि हम आपको एग्जाम्पल देते हैं, देखिए एग्जाम्पल क्या है हमारे पास, अगर ये हमारे पास one kilogram is equal thousand gram, ठीक है। अब इसमें क्या है हमारे पास, हम कहते हैं किलो, किलोग्राम, हमने लिखा किलोग्राम, ठीक है, हमने किलोग्राम लिखा। तो अब किलोग्राम में क्या होगा, ये हम दोबारा कर देते हैं, किलोग्राम। अब जो किलो है और ये ग्राम है, ये हमारे पास क्या है, ये प्रीफिक्सेस हैं और ये सफिक्स हैं, क्योंकि ग्राम ग्राम सब में आएगा, किलोग्राम, माइक्रोग्राम, मिलीग्राम, ठीक है, ये सब में आएगा। यानी जो हमारे पास सफिक्स होगा वो सब में आएगा, बार बार आएगा। इसी तरीके से हमारे पास सेकंड में अगर टाइम हम लेंगे तो क्या होगा, मिली सेकंड है, माइक्रो सेकंड है, ये सब क्या है, जो बाद में आता है वो क्या होता है, सफिक्स होता है, जो पहले आता है वो प्रीफिक्स होता है। अभी देखें यहाँ पर हमारे पास क्या है, यहाँ हमने आपको सॉल्व कर दिया है, समझा देते हैं। उन्होंने कहा seven five triple zero, triple zero metre, ठीक है, ये मीटर है, और इसमें हमें किस में करना है, यहाँ पर सेवन फिफ्टी इंटू, इंटू क्या होगा, टेन पावर टू, ये होगा हेक्टो होगा, ठीक है, हेक्टो, आपको टेबल याद करना पड़ेगा। One oblique thousand second, thousand second में से आप इसको थ्री जीरो कर लें, यानी टेन पावर थ्री हो जाएगा, उस पावर को ऊपर ले जाए तो माइनस का हो जाएगा, तो ये मिली हो जाएगा, ठीक है, मिली है। इसके बाद ये क्या है हमारे पास है, कितने ज़ीरो दे रखे हैं हमें, सिक्स ज़ीरो, यानी क्या आपने करना है, आप देखिए हम आपको करके बताते हैं, इसे डायरेक्ट यूँ नहीं बल्कि आप ये याद रखेंगे। हमने अभी आपको कहा कि वन ऑब्लिक ये है, one oblique thousand is equal one oblique ten power three is equal one into, ये टेन जब ऊपर जाएगा तो टेन पावर थ्री माइनस का हो जाएगा। इसी तरीके से वन ऑब्लिक अगर सिक्स है तो वन थ्री और ये थ्री सिक्स हो गया। इसे हम यूँ भी लिख सकते हैं, ठीक है। हमने किस तरीके से करना है इसे, इसे लिखने का ये भी तरीका है कि आप इसको ऑब्लिक वाली पावर को ऐसा ही कर दें, टेन पावर सिक्स कर दें, सिक्स जीरो है सिक्स कर दिया। अब ये जब ऊपर गई तो क्या बन गई, वन की कोई इंपॉर्टेंस नहीं होती, लेकिन वहाँ हमने आपको लगा के दिखाया है, जब ये ऊपर गया तो माइनस का सिक्स हो गया, ठीक है, इस तरीके से है। तो आपने ये बात याद रखनी है और आप इनको प्रीफिक्सेस को आप ये हम यहीं पर कर देते हैं और आप इसको देख लें यहीं पर, अगर नहीं समझ आया होगा आप पूछ लीजिएगा, हम आपको बता देंगे कमेंट्स बॉक्स में, ठीक है बेटा। इसके बाद यहाँ क्या है, ये माइक्रो है, माइक्रो मीन सिक्स होता है, ठीक है, ये माइक्रो हो गया। और यहाँ देखिए ये नाइन हमारे पास है, three three and three nine है, ठीक है। तो ये क्या है हमारे पास, ये गीगा होता है, गीगा। तो आपने ये बात याद रखनी है, ये यूनिट्स है, सिस्टम ऑफ यूनिट में आपने याद रखना है। और टेबल आपको पीछे दिया हुआ है, आप वो टेबल याद करेंगे आपको समझ आ जाएगा।
और सारा टेबल आपको बेटा याद होना चाहिए, उसे अच्छे से आप याद कर लें। देखें ये रहा, ये टेबल है, ये है, देखें ये रहा टेबल, ठीक है। ये टेबल आपको अच्छे से याद होना चाहिए, आपको प्लस माइनस की तमाम जो है वैल्यूज़ का पता चल जाएगा जब आप इसे याद करेंगे, और यही आपको आगे तक जो तमाम उसमें प्रॉब्लम्स में कहीं भी हेल्प आउट यही आपका टेबल आपको करेगा। पेज नंबर सिक्सटीन है, ठीक है बेटा। तो ये आपको समझ आ गया होगा इंशाअल्लाह ताला। इसके बाद हमें क्या करना है, फिर उन्होंने क्या रखा है कि साइंटिफिक नोटेशन हमें करनी है, ठीक है। साइंटिफिक नोटेशन है, देखिए नंबर सेवन, नंबर सेवन पर साइंटिफिक नोटेशन पूछिए। साइंटिफिक नोटेशन में आप क्या करेंगे, आपको मालूम है कि रेस्टो पावर हम बहुत ज़्यादा अगर वैल्यू बड़ी होती है तो हम उसका बेस टेन रख के और पावर लगा देते हैं। तो यहाँ पर उन्होंने क्या कहा है, the radius of one orbital, one means first orbital of the hydrogen atom is R equal, R जो है रेडियस बराबर किसके है, इतना आर्मस्ट्रॉन्ग दे रखा है। इसको हम क्या करेंगे, इसको हम पीकोमीटर में करेंगे, उसके बाद हमारे पास मीटर में ये वाली वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। आपने इसको इस तरह याद रखना है, ये कांस्टेंट वैल्यूज़ होती हैं, याद रखनी है। One light year is that's, इतना बड़े मीटर आपको दे रखा है, आप इसको क्या करो, साइंटिफिक नोटेशन करें। साइंटिफिक नोटेशन में आपने क्या किया, आपने वैल्यू लिखकर और फिर ज़ीरोज़ को काउंट करके क्या लिख दिया, ये पीकोमीटर है, और पीकोमीटर को फिर आप मीटर में कन्वर्ट करेंगे। इसमें अभी हमने जो आपको टेबल दिखाया है, आपने वो टेबल याद करना है। फिर है वैक्यूम प्रेशर क्या है, इतने टॉर होता है, इतना टॉर बराबर क्या है, टॉर क्या है आपको पता है, टॉरीसीला साइंटिस्ट ने अपने नाम से रखा था। अब उसने इक्वल क्या है, इतने टॉर के बराबर दिया, और उसके बाद क्या है, इक्वल इतने टॉर के बराबर दिया है। ये भी आपको ये याद रखना है, ये वैल्यू दे रखी है ना, लेकिन टॉरीसीला ने ये वैल्यूज़ निकाली थी और आपको ये वैल्यूज़ कांस्टेंट वैल्यूज़ हैं, कांस्टेंट वैल्यूज़ आपको याद रखनी है। आप जानते हैं कांस्टेंट वैल्यूज़ याद रखनी पड़ती हैं। इसके बाद है density and the volume. Density में देखिए, डेंसिटी एंड वॉल्यूम में आपको वैल्यूज़ गिवन क्या है, आप ये देखिए, उन्होंने आपको ये कहा है a wooden piece is made in different shapes. Wooden का लकड़ी का एक टुकड़ा है जो मुख्तलिफ़ किस्म की शेप में वो कटा हुआ है, है मौजूद है आपके पास, डिफरेंट पीसेज हैं उसके। उसकी क्या है, हाइट, हाइट, लेंथ, रेडियस। देखिए तीनों वैल्यूज़ हैं, हाइट है तो भी, लेंथ है तो भी, रेडियस है तो भी, आप याद रखेंगे टू है, ठीक है। आप बेटा ये याद रखेंगे सब कि टू मीटर है। कैलकुलेट हमें वॉल्यूम करना है। अब आपको फार्मूला पता होना चाहिए कि स्फेयर के वॉल्यूम का फार्मूला क्या है, क्यूब के वॉल्यूम का फार्मूला क्या है, सिलेंडर के वॉल्यूम का फार्मूला क्या है और पैरामाइड के वॉल्यूम का फार्मूला क्या है। तो वॉल्यूम के फार्मूले हम आपको बताते हैं, आपने फार्मूले याद रखने हैं, उनमें वैल्यूज़ पुट करेंगे तो आपको आसानी से आ जाएगा, ठीक है।
बहुत सारी चीज़ें ऐसे नहीं है बेटा कि हम ये कहें कि हमें अपने आप ही आ जाए, हमें याद करनी पड़ेंगी। जब याद करेंगे तो ही आपको समझ में आएगा, सॉल्व करना भी तभी आएगा। तो हम आपको फार्मूले बताते हैं, आप पहले तो उन फार्मूलों को जहन में रख लें, उसके बाद सिर्फ वैल्यू पुट करेंगे, कैलकुलेशन करेंगे और आपका आंसर आ जाएगा। बड़ी बात तो फार्मूले की है ना बेटा, हर सब्जेक्ट में, साइंस के सब्जेक्ट में फार्मूला मस्ट है जी। इसमें हम क्या करेंगे, अगर हम फार्मूला अप्लाई करते हैं, सबसे पहले हम क्या लिखें, जो उन्होंने हमें कहा कि आपको कहा है कि स्फेयर, ठीक है, स्फेयर के लिए फार्मूला आपने क्या लगाना है, आप ये याद रखेंगे। इसके लिए जो फार्मूला आपके पास क्या है, स्फेयर के लिए है, रेडियस और वैल्यूज तो दे रखी हैं, हम सॉल्व नहीं कर रहे हैं, हम आपको यहाँ सिर्फ फार्मूला बता रहे हैं। V is equal four oblique three pi R cube. अब आप पाई की वैल्यू भी याद रख लेंगे, पाई की वैल्यू होती है बाईस बटा सात, ठीक है। और जब हम इसको डिवाइड करके आप इसकी वैल्यू पूरी पुट कर सकते हैं, आप ये ज़ुबानी याद रख लें, थ्री पॉइंट वन फोर इसकी वैल्यू है जो कि आपको पुट करनी है। वो ज़रूरी नहीं है कि आप उसको बार बार सॉल्व करके देखें, आप इस वैल्यू को ज़ुबानी याद रख सकते हैं, ठीक है। ये हमारे पास क्या है, नंबर वन जो उन्होंने हमसे पूछा है, यानी ए जो पूछा है उन्होंने ये वैल्यू पूछी है स्फेयर की, आपने स्फेयर का फार्मूला याद कर लिया। स्फेयर के बाद आपसे जो वैल्यू उन्होंने पूछी है वो पूछी है क्यूब की, ठीक है। तो बी में हम डाल लेते हैं क्यूब। क्यूब की वैल्यू भी आपने याद रखनी है। क्यूब का फार्मूला आपको क्या दिया हुआ है, क्यूब में हमारे पास से एक्चुअल जो फार्मूला आएगा वो समझे कि कोई भी क्यूब जब होगा इस शेप का तो आपके पास क्या आएगा, लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट आएगी। तो हमारे पास वॉल्यूम बराबर किसकी हो जाएगा, इसका वॉल्यूम हमारे पास आएगा, अब वैसे भी एक्चुअल वॉल्यूम का फार्मूला ये है, लेंथ है इंटू विड्थ या ब्रेड्थ, ठीक है, विड्थ है और इंटू क्या है, हाइट, यानी कि एच आ जाएगा। ये आपने फार्मूला याद कर लेना है, जिससे कि हम यूँ भी शो कर सकते हैं, हम ऐसा भी लिख सकते हैं, या डाल के आप लिख दें कि वॉल्यूम इज इक्वल क्या है, length into length into length, ये भी आप कह सकते हैं। तो क्या आ जाएगा हमारे पास, लेंथ का क्यूब आ जाएगा, ठीक है, ये हो गया। इसके बाद हम क्या करेंगे, देखते हैं हम तीसरा उन्होंने हमसे क्या पूछा है, सी, हम वही बयान कर देते हैं जो उन्होंने तीसरा हमसे पूछा है। हम बस आप ये फार्मूले याद रख लेंगे ना बेटा, समझे तो काम हो गया। आपके पास क्या है, सिलेंडर की हाइट पूछी है, ठीक है, थर्ड में, थर्ड में आपसे सिलेंडर का पूछा है इन्होंने, तो हम वो पुट कर देते हैं फार्मूला। फार्मूले बस याद रखने हैं। सी में है सिलेंडर जी, तो सिलेंडर का फार्मूला हमारे पास क्या है, volume is equal pi R square H, ठीक है, सिलेंडर इज इक्वल, हम वॉल्यूम मालूम कर रहे हैं, वॉल्यूम, वॉल्यूम किसके है, इज इक्वल वॉल्यूम है पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है, ये सिलेंडर का हो गया। और डी में उन्होंने हमें फोर्थ में क्या कहा है, पैरामाइड का पूछा है, तो हम यहाँ फोर्थ लिख देते हैं या आप डी लिख दें, यानी आपके पास क्या आ जाएगा, ये, ये है पायरामाइड, ठीक है, पैरामाइड का वॉल्यूम, पैरामाइड देखा है ना आपने वीडियोस में ज़रूर देखा होगा पैरामाइड, ठीक है, जो उसमें अजूबों में आ रहा है। Volume is equal one oblique three, pyramid का फार्मूला है एल स्क्वायर एच, ठीक है, एल स्क्वायर एच। अब आपको ये फार्मूले याद होने चाहिए, फार्मूले याद कर लेंगे, इसमें वैल्यूज़ पुट कर देंगे तो नो प्रॉब्लम, कोई भी मुश्किल नहीं है, आप आसानी से कर सकते हैं। अब हम यहाँ आपको इसी में वैल्यू पुट करके बता देते हैं ताकि आपको आसानी से काम करना आ जाए। इसे थोड़ा ऐसा कर लेते हैं ताकि आपको सहूलत रहे और आपको आसानी से समझ आ जाए। और आप इसको वैल्यूज़ को अब देखें यहाँ हम क्या करेंगे, हमने इस इक्वल डाला, वॉल्यूम अपनी जगह है फोर ऑब्लिक थ्री हमने पुट किया और पाई की वैल्यू हमने आपको बता रखी है थ्री पॉइंट वन फोर आप पुट कर सकते हैं, ये हमने पुट किया। रेडियस आर हमें कितना दिया डेटे में, हमें टू दिया और टू हमने क्यूब डाल दिया, ठीक है बेटा। नाउ इज इक्वल इसकी कैलकुलेशन करें तो क्या आ जाएगा आपके पास, ऊपर इन सबको मल्टीप्लाई कर लें, मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आ जाएगा ये hundred, one hundred point four eight आ गया एंड डिवाइडेड बाय इस थ्री से, डिवाइडेड बाय थ्री आपने कर दिया तो आपके पास वैल्यू क्या आ गई thirty three point four nine, thirty three point four nine और क्या आ जाएगा इसके बाद, वॉल्यूम होता ही इस क्यूब में है, सेंटीमीटर क्यूब आ गया, ठीक है, ये हो गया फर्स्ट। अब देखिए इसी में वैल्यू पुट की तो आपने आसानी से इसको कर लिया है जी। अब इसके बाद नेक्स्ट हमें क्या दे रखा है, हम जानते हैं कि लेंथ है, ब्रेड्थ है, हाइट है, कुछ भी है, थोड़ा यहाँ ऊपर करके कर लेते हैं ताकि आपको सहूलत रहे। हर एक की वैल्यू क्या है, two into two into two, ठीक है, डेटे में बता दिया हमने आपको बताया है। अब इसे आप मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, इज इक्वल एट, और एट में हमारे पास क्या दिया हुआ है, सेंटीमीटर क्यूब या मीटर क्यूब, जो भी दिया हुआ है, सेंटीमीटर क्यूब है या मीटर क्यूब है, आप वही डाल देंगे। यहाँ क्या सेंटीमीटर क्यूब दे रखा है ना, हमें एक ही वैल्यू दे दी है सेंटीमीटर क्यूब, तो हम सेंटीमीटर क्यूब ही डालेंगे, ठीक है, सेंटीमीटर क्यूब हमने डाल दिया। इसके बाद है सिलेंडर का। सिलेंडर में आप देख रहे हैं सिलेंडर के में क्या दिया हुआ है आपको फार्मूला, इस फार्मूले में आप वैल्यू पुट कर दें। देखिए पाई की वैल्यू डालें, पाई कितना दिया हुआ है आपको, वी हम तो है हमारे पास, पाई हमने आपको बता रखा है थ्री पॉइंट वन फोर पुट करें, इंटू आर कितना है, आर आप जानते हैं टू है, टू का स्क्वायर आप पुट कर दें, एंड इंटू एच हो या आर हो, आपको ये बात मालूम है कि दोनों सब हर एक टू के बराबर है। हमने ये रखा, आप मल्टीप्लाई करें, क्या आ गया थ्री पॉइंट वन फोर आ गया, इंटू टू टू ज़ा फोर हो गया एंड इंटू टू हो गया। अब इन्हें जब आप आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आंसर क्या आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव पॉइंट वन टू, क्या आ गया ट्वेंटी फाइव पॉइंट वन टू, और हम जानते हैं कि यूनिट क्या है, सेंटीमीटर क्यूब यूनिट है, हमने वो पुट कर दिया।
इसके बाद बेटा पैरामाइट में हम यहाँ वैल्यू पुट कर लेते हैं वन ऑब्लिक थ्री, तो हमने ऐसा ही लिख दिया। बाकी उन्होंने लेंथ का स्क्वायर कहा है तो हम जानते हैं कि ये क्या टू है और इसका होल स्क्वायर है, फिर हाइट है ये भी टू है। Is equal one oblique three ऐसा ही रहने दें, टू टू ज़ा फोर कर लें और इंटू आप टू कर दें। अब आप इन्हें जब मल्टीप्लाई करेंगे और डिवाइड करेंगे तो आपके पास क्या बन जाएगा, फोर टू ज़ा एट, तो इसे वन से मल्टीप्लाई करें तो एट ऑब्लिक थ्री आ गया, और जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो टू पॉइंट सिक्स सिक्स आ जाएगा, two point double six centimetre cube. ठीक है बेटा, ये हमारे हो गए तीनों चारों जो हमें दे रखे हैं वो हमने सारे कर लिए हैं, लेकिन आपने वैल्यू पुट करके इसको सॉल्व करके फिर देखना है, उसके बाद आपको ये आएगा। ठीक है, इसके बाद देखिए हमारे पास क्या है जी, ये देखिए हमारे पास जो प्रॉब्लम्स दे रखे हैं, फिर हमें टेन दिया हुआ है और अलेवन दे रखा है। इसके बाद है यहाँ पर सिग्निफिकेंट फिगर का ये दे रखा है आपको, ये कि इसमें कितने सिग्निफिकेंट फिगर हैं वो आपने यकीनन पढ़ा होगा। इसमें टू है, इसमें फोर है, इसमें हमारे पास कितना आएगा एट है और इसमें टू है, यानी सिग्निफिकेंट फिगर के रूल्स आपने याद किए होंगे यकीनन के। ज़ीरो, उसका मायना क्या है, ज़ीरो कहाँ इंपॉर्टेंट है कहाँ इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, कहाँ उसकी अहमियत है और कहाँ अहमियत नहीं है। इस तरह से आपने ये वाली बात याद रखनी है। ठीक है, ज़ीरो की तो आपको अहमियत पता है ना, अगर वैसे हम किसी को कहें कि भाई आप ज़ीरो हो तो उसे बहुत नागवार गुजरेगा, और अगर हम कहें कि आप हीरो हो तो बहुत अच्छा लगेगा। लेकिन क्या है बेटा, ज़ीरो भी डी वैल्यू नहीं होता। ज़ीरो को जब किसी के साथ बढ़ा दिया जाता है तो उसकी बहुत बड़ी वैल्यू बन जाती है। आप देखिए हंड्रेड के साथ एक ज़ीरो लगा दें तो थाउजेंड बन गया, फिर उसके साथ ज़ीरो लगा दें टेन थाउजेंड बन गया, तो उसकी भी बहुत बड़ी वैल्यू होती है। ठीक है बेटा, अभी आप ये करें कि आप अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मेहनत कीजिएगा, अल्लाह पाक आपको कामयाब करेगा। ठीक है बेटा, हमारी दुआएं आपके साथ हैं, मेहनत कभी रायगा नहीं जाती। और चैनल को अभी से हम दूसरा सब्जेक्ट का भी कर रहे हैं, इसकी भी आगे हम दूसरी एक्सरसाइज भी कर देते हैं, तो आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। ठीक है बेटा, अल्लाह हाफिज़।